नरेंद्रमोदी हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री नहीं बनेगा मैं हार रहा हूँ, मुझे बचाओ, अदानी अंबानी जी मुझे बचाओ देश भर में चुनावी महौल बना हुआ है, नेताओं का दौरा भी लगातार जारी है अब नेता चौथे चरण के लिए अपने अपने पार्टी के प्रत्याश्यों के लिए वोट की अपील कर रहे है आज दसमे को प्रधान मंत्री मोधी अपने महरास्त और तिलंगाना के दौरे पर है तो राहूल गांदी उत्तर प्रदेश के दौरे पर इसी कड़ी में पक्च विपक्च का एक दूसरे पर वार पलटवार भी लगातार बना हुआ है आज कॉंग्रिस के नेता राहूल गांदी सपाध्यक्च अखलेश यादो के पक्च में चुनावी रैली करने उत्तर प्रदेश के कन्नोच पहुँचे यह कारेक्रम कन्नोच के बोर्डिंग ग्राउंड में आयोचित किया गया था जिसमें मंच पर राहूल गांदी और अखलेश यादो के साथ आमादमी पार्टी के सांसत संजय सिंग भी नजर आए सभा को संबोधित करते हुए तीनों ने भाच्पा पर चम कर निशाना साथा वह राहूल ने कारेक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि आप मेरी गारंटी ले लो इस बार नरेंद्रमोधी हिंदुस्तान के प्रधानमंद्री नहीं बनेंगे पाईयों और बेनों एक बाद याद रखो चुनाओं में 10-15 दिन बचे हैं मगर एक बात गैरंटी करके लिख लो हमने जो काम करना था अखिलेश जी ने, इंडिया गटबंदन ने, हम सब ने मिलकर पिछले दो साल से हम काम कर रहे हैं बारत जोड़ो यात्रा, नफ्रत के बाजार में महबत की दुकान निया यात्रा, इंडिया गटबंदन की मीटिंग हमने जो काम करना था भाई और बेनों, हमने कर दिया है साथी राहुल ने प्रधान मंत्री के अडानी अंबानी वाले बयान पर निसाना साधते हुए कहा कि नरेंद्र मोधी डर गए हैं वे इसी डर के मारे अपने मित्रों से कह रहे हैं अडानी अंबानी मुझे बचाओ दस साल नरेंद्र मोधी जी ने अदानी और अम्बानी का नाम नहीं लिया दस साल हजारों स्पीचे दी अदानी अम्बानी का नाम तक नहीं लिया मगर आब भाईया देखिए जब कोई डर जाता है तो उनी लोगों का नाम लेता है जो सोचता है बचा पाएं इसलिए नरेंदर मोधी जी ने अपने दो मित्रों का नाम ले लिया कि भाईया मुझे आके बचाओ इंडिया गटबंदन ने मुझे घेर लिया है मैं हार रहा हूं मुझे बचाओ अदानी अंबानी जी मुझे बचाओ इसलिए नरेंद्र मोधी जी ने नाम लिया अच्छा उनको ये भी मालुम है कि अधानी जी कौन से टेंपो में और कैसे पैसा भेजते हैं ऐसी खबरों में जुड़े रहने के लिए देखते रहें स्वरमे टाइम्स मैं थी आपके साथ कुम्मध मिश्रा वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें